नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आलोक। स्वागत है आप सभी का आप सभी के अपने ही यूट्यूब चैनल Alok's vlog पर। दोस्तों, आज की अपनी इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों से काफ़ी टाइम के बाद एक nursery overview जो है वो शेयर करने वाला हूँ। वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है, लास्ट तक बने रहिएगा। इसमें आप लोगों को हर तरीके के प्लांट्स जो है उनकी प्राइस के साथ मैं आप लोगों के साथ जो है वो शेयर करूँगा। और वीडियो पसंद आ जाती है तो लाइक, कमेंट और शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा, जिससे हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को मिलती रहे। यहाँ पर आपके सामने अभी ये जो प्लांट है ये सारे जो है कैलेथिया के प्लांट हैं। कैलेथिया की अलग अलग वैरायटीज हैं। इनमें से एक जो कैलेथिया की रोजियोफेक्टा वैरायटी है, मतलब वो मेरे पास है, और इसके अलावा दो वैरायटीज यहाँ पर और हैं। और एक और ये कैलेथिया की जो छोटे-छोटे पत्तों वाली वैरायटी है ये भी देखने में काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लगती है। साथ में ही यहाँ पर एग्लोनिमा, पीस लिली और, और आपका टेबल एरिका पाम के साथ साथ जो है पॉइंसेटिया रखा हुआ है। इन सभी की जो प्राइजेस हैं वो 200 से लेकर 300 के बीच में है, चाहे आपका एग्लोनिमा हो, कैलेथिया हो, पीस लिली हो, पॉइंसेटिया हो या टेबल एरिका पाम। ये सभी इंडोर प्लांट हैं और देखने में काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लगते हैं। इसके अलावा जो है उसके बगल में ही यहाँ पर ये सारे सीजनल फ्लावरिंग प्लांट हैं, जिनमें आपको गुलदावदी दिख जाएंगी। और यहाँ पर ये आपका क्रिसमस ट्री एरोकेरिया का प्लांट काफ़ी ज़्यादा हेल्दी हैं। और इधर कुछ और वैरायटीज आपके एग्लोनिमा की हैं। इनमें से मैक्सिमम वैरायटीज मेरे पास हैं और जो नहीं थी एग्लोनिमा वाइट लाइन उसको मैंने यहाँ से पिक कर लिया है। मैं आप लोगों, मैंने आप लोगों के साथ शेयर भी किया था। और यहाँ पर ये आप लोगों के सामने ड्रेसिना की अलग-अलग वैरायटीज जो हैं, और ड्रेसिना देखने में काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लगता है और ड्रेसिना के जैसे ही कलरफुल पत्ते क्रोटॉन के भी होते हैं। और अक्सर ही लोगों के गार्डन के अंदर क्रोटॉन और ड्रेसिना बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में देखने को मिल जाते हैं। ड्रेसिना और क्रोटॉन की जो प्राइस होती है वो 40 से लेकर 80 रुपीज़ तक होती है। वो इनकी अलग-अलग वैरायटीज पर भी डिपेंड करता है। यहाँ पर ये जो आपके सामने है तीन ग्रो बैग में लगे हुए, ये बॉल शेप अरेलिया है। और यहाँ पर जो है आपके एरोकेरिया यानी क्रिसमस ट्री के छोटे-छोटे पौधे भी रखे हुए हैं। और ये साइक्लामेन जो मैंने कल आप लोगों के साथ शेयर किया था, मैंने एक लिया भी है एक कलर, उसके कुछ कलर्स रखे हुए हैं। साइक्लामेन बहुत ही खूबसूरत इंडोर फ्लावरिंग प्लांट है। और ये आपकी जो है सिनेरेरिया के पौधे हैं, इनमें से एक पौधा मैंने लिया था और यहाँ नीचे टेबल कामिनी है और ये आपका रबर प्लांट है। टेबल कामिनी की बात करी जाए तो 100 से 150 के बीच में मिल जाता है। रबर प्लांट आपको जो है 60 से 150 के बीच में मिलता है। ये भी आपकी जो है इनकी वैरायटीज़ पर डिपेंड करता है। बात चाइना पाम की करी जाए तो ये भी 60 से लेकर 120 तक की रेंज में आपको इनकी साइज़ पर मिल जाएगा। डिपेंड करता है कि ये कितने बड़े हैं। यहाँ साइड में आपको लगभग सारे पाम की ही वैरायटीज़ हैं, जिनमें एरिका पाम है और यहाँ भी अरेलिया की एक वैरायटी रखी हुई है बैरीगेटेड वाली, और ये प्लांट भी आपको जो है वो 40 से लेकर 80 के बीच में मिल जाएगा। और यहाँ पर ये मैनी प्लांट की अलग अलग वैरायटीज़ हैं और साथ में एग्लोनिमा है। तो इस तरीके से nursery का कुछ ये आगे वाला पोर्शन है। यहाँ पर जितने भी वैरायटीज़ अभी आपको इंडोर प्लांट के अंदर चाहिए होंगी, लगभग सारे के सारी जो है उपलब्ध है। यहाँ से फिर nursery में नीचे पीछे की तरफ आना पड़ता है और यहाँ पर मैक्सिमम जो है वो आपके फ्रूटिंग प्लांट हैं, कुछ इंडोर प्लांट यहाँ साइड में रखे गए हैं, लेकिन ये जो साइड साइड का पूरा पोर्शन है वाल साइड में, वो सारे इंडोर प्लांट फ्रूटिंग प्लांट है, इस वजह से मैंने नहीं दिखाया। और ये रोज़ की अलग अलग वैरायटीज़ हैं, अभी इनके अंदर फ्लावर्स तो नहीं आए, लेकिन अब रोज़ का टाइम आ रहा है, आप लोग nursery जाइए तो रोज़ का प्लांट ज़रूर लीजिए। इनकी देशी वैरायटी आपको 30 से लेकर 50 तक मिल जाएगी और अगर इनकी हाइब्रिड वैरायटी की बात करी जाए तो ये भी 40 से 80 के बीच में आपको बड़े आराम से मिल जाएंगे। और यहाँ पर जो है इन्होंने कुछ कटिंग्स वगैरह भी लगा कर रखी हुई हैं। nursery काफ़ी ज़्यादा बड़ी है, आगे से देखने में थोड़ा छोटी ज़रूर लगती है, लेकिन जैसे ही आप पीछे आते हैं तो nursery काफ़ी ज़्यादा बड़ी सी आपको लगने लगती है। यहाँ पर कुछ हर्ब्स वाले प्लांट भी हैं, हेज वाले प्लांट भी लगाकर इन्होंने कटिंग्स वगैरह रखे हुए हैं। और एलाइशम की और आपके रेननकुलस की जो प्लांट हैं यहाँ पर रखे गए हैं। मैंने इनमें से कुछ रेननकुलस उठाए हैं, जिसको मैंने कल की वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर भी किया था, तो कि सिक्सटी रुपीज़ में मुझे रेननकुलस के पौधे जो हैं मिल गए। फिर यहाँ से निकलने के बाद बीच में से रास्ता है और इधर nursery का जो है वो दूसरा पोर्शन पड़ जाता है। अरे मैं तो अब भूल ही गया, nursery का नाम नहीं बताया। ये nursery जो है इसका नाम है माली नर्सरी, जो कि उत्तर प्रदेश के बहराईच ज़िले में है। मैं नंबर भी इनका जो है इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में डाल दूंगा। आप लोग अगर बहराईच से हैं या बहराईच के आसपास के ज़िले से हैं या फिर आपका बहराईच आना जाना होता है तो आप यहाँ पर आकर ज़रूर प्लांट लीजिए। सीजनल से लेकर इंडोर प्लांट और फ्रूटिंग प्लांट की काफ़ी अच्छी रेंज है इनके पास और काफ़ी रिजनेबल प्राइस में पौधे मिल जाते हैं। यहाँ पर आपका जो है गजानिया है, पेंजी है, ऑर्नामेंटल कैबेज है, बरवीना है, बिगोनिया है, सारे सीजनल प्लांट इधर जो है एक तरफ से रखे गए हैं। और साइड में यहाँ पर भी वाल का जो सेक्शन है वहाँ सारे फ्रूटिंग प्लांट हैं।
मुझसे <laughs> पीछे चूँकि मैं घूम रहा था तो कुछ प्लांट गिर गए थे तो वो उठाकर मैंने रखे। और यहाँ पर कुछ लोगों ने जो प्लांट ख़रीदे हैं, देखिए एक साइड में भी रखा हुआ है। तो nursery काफ़ी ज़्यादा बड़ी है, आप लोग बहराईच आते हैं तो ज़रूर यहाँ पर आइए। बहराईच में अस्पताल रोड पर पानी टंकी एक फ़ेमस जगह है। आप किसी से भी बता दीजिए कि मुझे पानी टंकी तक जाना है, किसी भी रिक्शे वाले से या ई रिक्शे वाले से, वो आपको यहाँ तक लाकर ज़रूर पहुँचा देगा। तो देखिए ये nursery का वो एरिया है जो पीछे की साइड में सड़क के दूसरी तरफ है। कितनी बड़ी nursery है और प्लांट्स की भरपूर रेंज है यहाँ पर। आप लोग जो है यहाँ पर आकर प्लांट्स को ले सकते हैं। और काफ़ी सारे लोग मेरे व्यूअर्स सब पूछेंगे कि क्या ये ऑनलाइन डिलीवरी करते हैं, तो नहीं, ऑनलाइन डिलीवरी तो ये नहीं करते हैं। अगर आप बहराईच या उसके आसपास के ज़िले से हैं तो ही आप यहाँ से आकर अपने प्लांट्स ले सकते हैं। फ़िलहाल मैंने जो प्लांट लिए थे मैंने आप लोगों से जो है वो शेयर भी कर दिए थे विद प्राइस। और यहाँ पर भी जो है मैंने लगभग आप लोगों को सारे प्लांट दिखाए और प्राइस भी बताने की कोशिश की। कैसी लगी आपको मेरी ये वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ऐसी ही किसी नई वीडियो नए अपडेट के साथ मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye bye and take care. अपना और अपनों का ख्याल रखिएगा। कोविड फिर से बहुत तेज़ी के साथ बढ़ रहा है। कोविड गाइडलाइंस का पालन करते हुए nursery ही जाइए और कहीं भी जाइए मास्क और सैनिटाइज़र का इस्तेमाल ज़रूर कीजिए।